हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज का टॉपिक सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड टॉपिक है अभी के माहौल के हिसाब से भी। मतलब अभी का माहौल कैसा है दोस्तों, प्रेशराइज वाला माहौल है कि नहीं, मार्केट नीचे नीचे जा रहा है कि नहीं। सो दोस्तों, इसी से रिलेटेड बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक मतलब बोलते हैं ना, एक ही टॉपिक है बट तीन चार निशाने लगा देगा। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सर क्या SHARE से एग्जिट होना ठीक रहेगा? सर आप SHARE को होल्ड करने की ज़्यादा बात करते हो, आप एग्जिट कब होते हो फिर? सर आप इन्वेस्ट तो कर लेते हो SHARE में, बट वो डूबेगा ये आपको कैसे पहले ही पता चल जाता है एंड आप stock से एग्जिट हो जाते हो। मतलब देखिए दोस्तों, हम लोग stock में इन्वेस्ट तो कर लेते हैं बट उसमें कंटिन्यू रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए, ये कैसे पता करेगा? तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को मदद करेगा। अगर आपको एग्जिट होना है उस stock से, देखिए आप हमारा टारगेट अचीव होता है वो अलग बात है कि ये SHARE में हम लोगों ने सौ रुपया में खरीदा, हमारा टारगेट था पाँच सौ रुपया, वो अचीव हो गया, अलग कहानी, हम लोग प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। बट अगर हम लोगों ने इन्वेस्ट किया है, हंड्रेड रुपये का SHARE ऊपर जा रहा है एंड वो नीचे आ रहा है, तो क्या उसमें रिमेन इन्वेस्टेड जो हम लोग बोलते हैं ना, क्या उसमें निवेशक बने रहे या फिर उस कंपनी में कोई तो गड़बड़ है, वो कंपनी डूब रहा है, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो इससे रिलेटेड दोस्तों ये वीडियो है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जैसे कि Yes Bank, Jet Airways, right, JP group की बात करें, वोडाफोन आइडिया की बात करें, इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस की बात करें, डीएचएफएल, ये कंपनियां भी किधर कम नहीं थी। DHFL, Yes Bank, Jet Airways तो टॉप नॉच कंपनियां थी। जेट एयरवेज तो एविएशन सेक्टर में नंबर वन चल रहा था, येस बैंक टॉप फाइव बैंक में आती थी, डीएचएफएल हर किसी का फेवरेट एनबीएफसी हुआ करता था। तो सर हमें कैसे पता चलेगा, क्योंकि ये कंपनी आज तो बर्बादी हो चुकी है, तो हमें पहले ही कैसे पता चले कि हमें उस कंपनी से निकलना चाहिए? तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को यहाँ पे मदद करने वाला है। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको फटाफट स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को अभी के अभी हिट कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हर हफ्ते आप लोगों को यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है, जैसे कि मैंने आपको कहा कि मेरे पोर्टफोलियो में भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं एंड उनको अगर मुझे मेरे पोर्टफोलियो से बाहर निकालना है तो मुझे सॉलिड रीज़न तो चाहिए। ऐसा थोड़ी कि stock नीचे आ रहा है और एग्जिट करे तो फिर हर stock निकलना पड़ेगा आप हम लोगों को। प्रेशर में तो हर एक stock आपको नीचे जाते हुए देखने को मिलेगा, तो ये कोई रीज़न नहीं है। तो कोई कंपनी डूब रही है कि नहीं ये कैसे पता चलेगा? तो दोस्तों बिल्कुल हमारी जैसी बॉडी होती है, मतलब अगर हम लोग को बुखार, मतलब बोलते हैं ना हम बीमार कैसे पड़ते हैं, डायरेक्टली बीमार नहीं पड़ते, पहले सर्दी आती है, खांसी आती है, सिर दर्द होना स्टार्ट हो जाता है, थकान होना शुरू हो जाता है, फिर हमें बुखार आता है। ऐसा नहीं कि आज आप लोग फिट हो और कल अब बुखार आ गया, राइट। तो कंपनी का भी दोस्तों ऐसा ही है। कंपनी की भी अगर हम लोग बात करें तो ऐसे क्या सिम्टम्स है कंपनी में, ऐसी क्या हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही है, मतलब बुखार आने से पहले भी दोस्तों कंपनी में भी हम लोग को इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती है, तब जाके आप बोल सकते हो कि वो कंपनी से हमें निकलना चाहिए। मैं अगेन कह रहा हूँ, SHARE का प्राइस नीचे आ गया इसलिए निकलना ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है।
और डिसीजन अगर लिया होगा तो पछताने वाला डिसीजन है, क्योंकि stock के प्राइस कभी ना कभी नीचे नीचे तो आएंगे, अगर हर वक्त ऊपर ही रहेंगे तो फिर मार्केट में बच्चा बच्चा आ जाएगा, राइट। तो हमें पता कैसे चलता है कि कंपनी में रह, रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, तो ये चीज़ें आप लोगों ने चेक करनी चाहिए। सो चलिए एक एक इंडिकेटर अभी हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। ऐसे लगभग मैं आप लोगों को 10 से 11 इंडिकेटर बताऊंगा जहां पे हमें पता चलेगा कि कंपनी में बने रहना चाहिए या फिर कंप-, मतलब कंटिन्यू करना चाहिए या फिर निकलना चाहिए। सो आप देख सकते हैं, देखिए येस बैंक की बात करें, जेट एयरवेज की बात करें, पुराना डेटा है, बट ये देखिए यहाँ पे कंपनी ने इंडिकेशंस दिए थे कि आप लोगों ने मतलब कंपनी को बुखार होने वाला है, बहुत ही सीरियस बीमारी होने वाली है, ये यहाँ पे पहले ही कंपनी ने इंडिकेशन दिया था। तो वो इंडिकेशन कैसे पता चलता है, तो वही अभी मैं आप लोगों को फटाफट 10 पॉइंट्स है दोस्तों, प्लीज़ कॉन्सेंट्रेशन आप लोगों का कमाल का यहाँ पे होना चाहिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। पॉइंट नंबर 1 दोस्तों, प्रॉफिट लगातार डाउन हो रहा है। देखिए मैंने क्या बोला है, प्रॉफिट डाउन हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, हर रोज कोई सेंचुरी नहीं बनाता क्रिकेट में कि अगर हम लोग बात करें, बट कंसिस्टेंटली अगर आप लोगों का प्रॉफिट इतना खराब हो रहा है मतलब कुछ तो गड़बड़ है दोस्तों। तो ये चीज़ें, एंड हम लोगों ने सेल्स नहीं देखना है, यूजुअली हम लोगों ने प्रॉफिट देखना है, राइट। सेल्स बढ़ जाती है बट प्रॉफिट ही अगर हाथ में नहीं है, क्यों ऐसा क्यों? सेल्स आप अच्छा कर सकते हो एंड करोड़ों का लोन लेकर बैठे होंगे तो, तो फिर आपका इंटरेस्ट ही इतना रहेगा कि आपका प्रॉफिट ही चला जाएगा। आपकी सैलरी है 50,000, आप बोलोगे क्या मस्त सैलरी है। आपकी सैलरी है 5 लाख, आप बोलोगे क्या मस्त मस्त सैलरी है। बट अगर आपका होम घर मतलब किसी भी चीज़ का ई एम आई लोन का इंटरेस्ट ही ई एम आई इतना ज़बरदस्त रहेगा कि आपकी सैलरी से ज़्यादा है, तो फिर क्या फ़ायदा उस सैलरी का। वैसे ही दोस्तों कंपनी सिर्फ प्रॉफिट कमा रही है उससे चलता नहीं है, और भी चीज़ें देखनी पड़ती है। एंड देखना पड़ता है कि अगर कंपनी का प्रॉफिट लगातार कंसिस्टेंटली अगर नीचे जा रहा है तो दोस्तों ऐसे कंपनी से हम लोगों ने मतलब अलर्ट रहना चाहिए, इतना मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। आप देख सकते हैं अलग-अलग वेबसाइट के ऊपर आप लोगों को ये डेटा मिलेगा। ये देखिए ये कंपनी का प्रॉफिट देखो, लगातार company minus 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 बढ़ते ही जा रहा है, पहले प्रॉफिट फिर लॉस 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 बढ़ते जा रहा है। डेंजर साइन है दोस्तों, ये कंपनी का SHARE प्राइस आपको धीमे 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 करके नीचे होके खत्म हो जाएगा। सो ये था पहला पॉइंट दोस्तों। Point number 2, very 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 important, company का लगातार कर्जा ही बढ़ते जा रहा है। कंसिस्टेंटली कंपनी इतना कर्जा ले रही है। आप लोगों ने देखा होगा मार्केट में ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जिनका बिजनेस खराब नहीं था, बट उनके मैनेजमेंट ने इतना कर्जा ले लिया कि अभी भी ई एम आई भरने के लिए भी पैसा नहीं, इतना हालत खराब हो गया। सो दोस्तों जो कंपनियां ज़्यादा लोन भी लेती है, बोरिंग्स आप लोग देख सकते हो लगातार लोन बढ़ते ही जा रहा है। Please avoid those stocks, right. देखिए इसमें बहुत सारे इंडिकेशंस भी होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि लोन लेने वाली ही कंपनियां खराब होती है, बट यहाँ पे पॉइंट नंबर 3 आप लोगों का डाउट क्लियर करेगा। और दोस्तों वो है combination of point number 1 and 2, मतलब ये वेरी वेरी रिस्की वाला इंडिकेटर है। पॉइंट नंबर 1 एंड 2 मतलब आपका प्रॉफिट भी कम हो रहा है एंड लोन बढ़ रहा है। दोस्तों ये वाली चीज़ें अगर आपको देखने को मिल रही है तो फिर वो कंपनी बहुत ही ज़्यादा खतरे में है, ये हम लोग समझ सकते हैं। देखिए अगर आप लोन बढ़ रहा है आपको कंपनी का 1000 करोड़, 2000 करोड़, 3000 करोड़, बट अगर साइमल्टेनियसली कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, मतलब दोस्तों वो कंपनी वाकई में बिजनेस कर रही है, उसको ज़रूरत है अभी कर्जे की, इसलिए बड़ा बनना है कंपनी को, प्रॉफिट भी कमा रही है। बट अगर हम लोग ये देखते हैं कि कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार नीचे और कंपनी का लोन लगातार ऊपर, मतलब यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम होने वाली, किंगफिशर ऐसे ही डूब गई थी, राइट। जितने भी कंपनियां जेपी ग्रुप्स की बात करें, किंगफिशर की यहाँ पे बात करें, सारे कंपनी में यही निशानी थी दोस्तों कि कर्जा जा रहा है बढ़ते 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 और कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आ गया एंड लॉस से लॉस बढ़ता ही जा रहा है। तो ये सबसे डेंजर इंडिकेटर है दोस्तों, जो कि हम लोगों को बताते हैं कि उस कंपनी में रहना नहीं चाहिए। सो ये था पॉइंट नंबर थ्री दोस्तों। चलो आ जाते पॉइंट नंबर फोर। ये चीज़ें बताती है दोस्तों कि ये कंपनी या फिर वो SHARE डूबने वाला है, तो आप भी अभी ज़रूर चेक करना अपने पोर्टफोलियो में ऐसी कंपनी तो नहीं। पॉइंट नंबर फोर क्या है? एम्प्लॉयज़ या फिर वर्कर्स। यस, कंपनी के एम्प्लॉय वर्कर सैड, अनहैप्पी या फिर स्ट्रेस है, निकल जाइए ऐसे कंपनी से दोस्तों। जो कंपनी अपने वर्कर एम्प्लॉयज़ का ख्याल नहीं रखती है वो अपने SHARE होल्डर का क्या ख्याल रखेगी। तो इसीलिए ऐसे कंपनी में रहना ही नहीं होता है दोस्तों। ये सबसे बड़ा इंडिकेटर है जो कि आपको पता होना चाहिए। अभी आप यही बोलोगे हाउ टू फाइंड, तो दोस्तों कुछ इंडिकेशन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे कि सैलरी। अगर कोई कंपनी उनके एम्प्लॉय को सैलरी टाइम पे नहीं दे रही है, बार बार सैलरी में कट कर रही है, दस हज़ार के बदले आठ हज़ार दे रही है, या फिर सैलरी ही कैंसिल कर रही है, उस कंपनी के एम्प्लॉय स्ट्राइक के ऊपर जा रहे हैं, वर्कर स्ट्राइक के ऊपर जा रहे हैं, या फिर सीनियर के साथ एम्प्लॉय वर्सेस मतलब बोलते हैं ना बॉस वर्सेस सबॉर्डिनेट, ऐसा अगर फाइट चल रहा है, राइट। या फिर अगर हम लोग कह सकते हैं कि ऐसे कुछ चीज़ें देखने को मिल रही है कि सेफ्टी नहीं है, टाइमिंग बराबर नहीं, कंपनी के मैनेजमेंट उनके वर्कर के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रहा है। सो दोस्तों ये एक अच्छे मैनेजमेंट का भी साइन नहीं है। निकल जाइए ऐसी कंपनी से जो अपने वर्कर और एम्प्लॉय का रिस्पेक्ट नहीं करते। ये कंपनी आज अच्छी कर रही होगी बट आगे जाके ये कंपनी बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट यहाँ पे कर सकती है। और ऐसे ही कुछ हम लोगों ने यहाँ पे एग्जाम्पल भी देखे थे, जैसे कि जेट एयरवेज। आप देख सकते हो सबसे बड़ा असेट का क्या होता है जेट एयरवेज का या फिर एयरलाइंस का, ऑब्वियसली उनके पायलट्स। प्लेन लेके करोगे क्या अगर पायलट ही नहीं है तो? तो यहाँ पे उन्होंने तो पायलट की भी सैलरी बंद की थी दोस्तों। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ऐसी कंपनी का हालत वैसा होना ही था। सो हम लोगों को पहले कैसे पता चला? ये लोग मतलब बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे सर आपने पहले कैसे बता दिया कि जेट एयरवेज डूब सकता है इतने हायर लेवल पे? रीज़न ही यही था कि पायलट्स को बोल दिया कि छः महीने बाद दस महीने के बाद आपको सैलरी मिलेगी। गड़बड़ है, लिक्विडिटी की बहुत बड़ी गड़बड़ है। जेपी एसोसिएट, इन्होंने तो कमाल ही कर दिया। इन्होंने तो ये कह दिया अपने एम्प्लॉय तक कि आपकी सैलरी मिली नहीं है ना, एक काम कीजिए कंपनी खतरे में, आप ही हमें पैसा दीजिए। यस, दो हज़ार करोड़ एम्प्लॉय के पास हेल्प मांग रहे थे। सो आप समझ सकते हैं कि कंपनी की हालत इतनी खराब है, क्यों एम्प्लॉय से मांगेंगे? ऑब्वियसली बैंक तो लोन देने वाली है नहीं, तो एम्प्लॉय से मांग रहे थे। ये देखिए वोडाफोन आइडिया की हालत ऐसी क्यों हुई? तो आप खुद यहाँ पे पढ़ सकते हैं, सारे पॉज करके पढ़ लेना कि यहाँ पे क्या चीज़ें यहाँ पे चल रही है। तो आप लोगों को यहाँ पे इंडिकेटर मतलब ये सारी चीज़ पता चलती है। देखो वोडाफोन आइडिया ने सुप्रीम कोर्ट को बोला कि एजीआर ड्यूज छोड़िए, हम लोगों के पास तो एम्प्लॉय की सैलरी देने तक का पैसा नहीं है, इसीलिए वो सौ दो सौ का stock अभी हम लोग को दस रुपये पंद्रह रुपये पे यहाँ पे राउंड एंड राउंड देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वेरी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, अगर अभी तक आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो जरूर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को डीमैट अकाउंट की मिल जाएगी। अगर आप लोग लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करते हो, आपका नाम और कौन सा डीमैट अकाउंट ओपन किया ये कमेंट सेक्शन में बता देना। तो पच्चीस वीडियो की जो लिस्ट है, basic of stock market, P ratio क्या होता है, डिविडेंड मतलब क्या, कौन से SHARE खरीदने चाहिए, क्या चीज़ें देखनी चाहिए, उसकी लिस्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कमेंट सेक्शन में यहाँ पे मैं आप लोगों को रिप्लाई करके यहाँ पे दे दूंगा। सो ज़रूर मुझे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में इससे रिलेटेड बातें, अगर आपने डीमैट अकाउंट ओपन किया है तो यहाँ पे इन्फॉर्म कर देना। चलो आ जाते हैं दोस्तों point number five, very very important, promoter holding. आप सभी लोगों को पता है कंपनी के प्रमोटर, उनको बहुत कुछ पता होता है। कंपनी बड़ी पार्टनरशिप करने वाली है, प्रमोटर अपने शेयर्स खरीदना स्टार्ट करती है, कंपनी में गड़बड़ होने वाली, प्रमोटर निकलना स्टार्ट करते हैं। बट इसमें भी दोस्तों बहुत सारे मतलब बोलते हैं ना एक्सेप्शंस भी है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, अभी ये देखिए ये वाला एग्जांपल, प्रमोटर आप लोग यहाँ पे देख रहे हो बीच में 68 का 63% हुआ, 5% कम, मतलब कोई गड़बड़ है क्या? ऐसा नहीं दोस्तों, आप देख सकते हैं 68 का कितना हुआ, 59, 10% को कम हुआ, क्या गड़बड़ है? ऐसा नहीं दोस्तों। तो फिर क्या चेक करना पड़ता है हमें, ये भी चेक करना पड़ता है कि प्रमोटर माल बेच रहे हैं, ठीक है ओके वो बेच सकते हैं, बट खरीद कौन रहा है, क्या इंस्टीट्यूशंस खरीद रहे हैं? आप देख सकते हैं यहाँ पे 5% बेचा है प्रमोटर ने, बट 8 का 14 हुआ है, मतलब इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे माल खरीद रहे हैं तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे प्रमोटर ने 10% माल बेचा है, ऑब्वियसली हम लोगों ने चेक करना चाहिए, बट एफ I S ने भी यहाँ पे 8% का 15% किया है। सो ये भी चीज़ हमें इंडिकेशन देती है, एफ I S या फिर डी एस कोई अगर खरीद रहा है मतलब कुछ गड़बड़ नहीं है, ये हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। बट ये सेकंड एग्जांपल देख लेना, पहला वाला यहाँ पे हो गया, यहाँ पे कोई गड़बड़ नहीं है, बट यहाँ पे चेक कर लेना दोस्तों कि प्रमोटर ने क्या किया, 22% का 10% किया, मतलब 10% उन्होंने माल बेच लिया, 10% से भी ज़्यादा है, बट चलिए रफली बोल लेते हैं। फिर आप लोग देख सकते हैं एफ I S ने भी माल बेच दिया, 7 का 5 हो गया, डी I S भी देख लेना 8 का 4% 5% हो गया, एंड वो पूरा माल किसको बेचा देखो सब लोगों ने मिलके 61 का 78 हो गया, किसको, पब्लिक को। सो दोस्तों समझ लेना, प्रमोटर अगर माल बेच रहा है तो ये लोग बेवकूफ़ नहीं है, एफ एस डी एन, इनके पास भी इंफॉर्मेशन होती है। सो अल्टीमेटली अगर माल पब्लिक खरीद रही है एंड ये लोग अगर नहीं खरीद रहे, ऐसे कंपनीज में आप लोगों ने सावधान रहना चाहिए। एंड बाद में आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ सालों के बाद प्रमोटर सिर्फ 5% रहे, यहाँ पे F I S and D S चल, चल गए, एंड यहाँ पे कौन है, सिर्फ और सिर्फ पब्लिक है, तो ऐसी कंपनियां डूब जाती हैं। सो ये था point number five, very very important. अभी आ जाते हैं पॉइंट नंबर 6 के ओर। सो दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पे केस, कौन सा केस, सीरियस केस। मतलब देखिए कंपनी के ऊपर केसेस तो रहेंगे, अगर आप बिजनेस करते हो ना आपके ऊपर केस पड़ता ही है, बट अगर ऐसा केस जो कि अगर कंपनी हार जाती है एंड कंपनी का सर्वाइव मतलब कंपनी ही तबाह हो जाएगी, तो ऐसा केस मतलब दोस्तों ऐसे कंपनी से आप लोगों ने दूर रहना चाहिए। मतलब अगर आप लोग देखते हो कंपनी के ऊपर बैलेंस शीट भी पढ़ते होंगे, कंटिंजेंट लायबिलिटी भी देखते होंगे, वहाँ पे पता चलता है कि कंपनी के ऊपर कितने सारे केसेस है। बहुत सारे कंपनी के ऊपर बहुत सारे केसेस है, बहुत सारी कंपनियां केसेस हारती भी है, तो फिर उनको पैसा देना पड़ता है, 100 करोड़ देना पड़ता है, 200 करोड़। बट अगर कंपनी के लिए 100 करोड़ 200 करोड़ मायने नहीं रखता है तो फिर इट्स फाइन ओके. बट अगर कंपनी का सर्वाइवल ही खतरे में आ गया कि अगर कंपनी अगर ये केस ही हारती है तो न्यूज़ में ही आ जाएगी कि कंपनी डूब गई, तो दोस्तों ऐसे स्टॉक में रहना नहीं चाहिए। बेस्ट एग्जांपल अभी का वोडाफोन आइडिया ही था, एजीआर ड्यूज आप लोगों ने देखा होगा। अगर सरकार इनको या फिर सुप्रीम कोर्ट इनको टाइम नहीं देता तो वोडाफोन आइडिया तो खत्म ही था। खुद कुमार मंगलम बिरला ने भी यही बोला था। बेस्ट एग्जांपल अभी का आप देख सकते हो कौन सा फ्यूचर ग्रुप, अगर फ्यूचर ग्रुप का जो फ्यूचर रिटेल अगर केस हार जाते खत्म है वो कंपनी, तो ऐसे कंपनी में इन्वेस्टमेंट का मौका नहीं है, वहाँ पे आप तबाह हो सकते हो। सो ऐसे कंपनी से हम लोगों ने दूर रहना होता है। पॉइंट नंबर सेवन दोस्तों, फ्रॉड का आरोप। यस, ये कंपनियां आप लोगों ने देखी होगी दोस्तों, इनके ऊपर फ्रॉड के आरोप थे। ये stock कोई भी एक दिन में पाँच रुपये तक नहीं आया था। येस बैंक, येस बैंक में आपको बताना चाहूँगा चार सौ पाँच सौ पे चलता था और बीच में वो नीचे आके रुक चुका था, वापस तीन सौ तक आया था। पर एक बार इनके ऊपर फ्रॉड का आरोप लगा था, मैंने सीधा कहा था मैं तो इसमें से आउट हूँ एंड बहुत ही सीरियस फ्रॉड का आरोप था, तो इसीलिए यहाँ पे हम लोग एग्जिट हो गए। एग्जिट मतलब हम लोगों ने इससे रिलेटेड बाद में बात थी नहीं की कि खरीदना चाहिए, बाय ऑन डिप्स करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। एंड बाद में सभी कंपनी, ये दो तो कंपनियां बर्बादी हो गई, इंडिया बुल्स भी आप देख सकते हो हज़ार ग्यारह सौ का stock आज कहाँ पे चल रहा है। सो ऐसे कंपनी में बिल्कुल भी मैं तो रहना पसंद यहाँ पे नहीं करता हूँ। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें पॉइंट नंबर एट, मैनेजमेंट में ही झगड़ा है। अभी जो कंपनी चलाने वाले हैं वही अगर झगड़ा करेंगे तो वो गाड़ी कहाँ पे जाएगी, राइट। ड्राइवर्स बोलते हैं मैनेजमेंट मतलब अगर कंपनी गाड़ी है तो ये उनके ड्राइवर, इन्हीं में तू तू मैं में चल रही है, कोई भविष्य नहीं है दोस्तों। तो इसीलिए दोस्तों मैनेजमेंट का भी चयन मतलब आप लोगों ने देखना चाहिए कि कंपनी का मैनेजमेंट कैसे है। अगर मैनेजमेंट में एक दूसरे के साथ नहीं बन रही है, छोड़ दीजिए वो कंपनी, राइट। और भी पैरामीटर्स होते हैं बट एक ओवरव्यू में आप लोगों को यहाँ पे बोल रहा हूँ। पॉइंट नंबर नाइन, कंपनी के बहुत बड़े हस्ती ने रेजिग्नेशन दे दिया है, MD, CEO, director, senior officer and उसी के साथ साथ मैंने एंड लिखा है कि कोई दूसरा आदमी उनके जगह पे आने के लिए तैयार नहीं है। देखिए MD, CEO, director, senior officer ये रिजाइन देते रहते हैं, उनके पर्सनल गोल रहते हैं, पर अगर उन रिप्लेसमेंट में कोई नहीं आ रहा है मतलब उस कंपनी में कोई बड़ा व्यक्ति जाना नहीं चाहता, कुछ तो गड़बड़ है। सो, इसीलिए दोस्तों ये भी चीज़ आप लोगों ने देखनी चाहिए। अभी बीच में गोदरेज कंज्यूमर का SHARE प्राइस चार परसेंट हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला था क्योंकि उनके एम डी सी ओ ने रिजाइन किया था। बट आप देख सकते हो यहाँ पे दूसरा एम डी सी ओ ने कहा था हम लोग यहाँ पे आएंगे फर्स्ट जुलाई के साथ, कंपनी बाद में रिकवर हो गई। तो ऐसे इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। बट येस बैंक में यहाँ पे आप देख सकते हैं डायरेक्टर ने रिजाइन किया, बोला कि कंपनी के अंदर गड़बड़ चल रही, पाँच परसेंट stock गिर गया और उन्होंने ये भी कह दिया था जिन्होंने रिजाइन किया कि कंपनी को कुछ पड़ती ही नहीं है, माइनॉरिटी SHARE होल्डर के बारे में वो सोचते भी नहीं है, खुद के बारे में ही सोचते हैं। सो ये इंडिकेशन दे रहा था कि इस कंपनी में रह, नहीं रहना चाहिए। एंड बाद में हम हर, हर किसी ने यहाँ पे देख लिया कि येस बैंक का हालत यहाँ पे क्या हुआ था। सो, ये कुछ पॉइंट्स है दोस्तों जो हम लोगों ने देखकर डिसीजन लेना होता है। SHARE प्राइस नीचे आ गया एग्जिट करो, SHARE प्राइस नीचे आया एग्जिट करो, तो फिर मार्केट में रहने का कोई मतलब नहीं है दोस्तों, आप एग्जिट ही करोगे। मार्केट में प्रेशर ही बनते रहता है, ये प्रेशर मार्केट वाला है। पॉइंट नंबर टेन बहुत ही इंपॉर्टेंट, अदर फैक्टर्स मतलब loss of a major market. Company जो बिजनेस कर रही थी अभी उनके हाथ से ही वो मार्केट चला गया, उनकी मोनोपोली खत्म हो गई। बेस्ट एग्जांपल वोडाफोन आइडिया, कितना ज़बरदस्त बिजनेस कर रहे थे वोडाफोन आइडिया, अलग अलग थे, एयरटेल कंपटीशन चल रही थी, जियो आ गया उनका मार्केट ही खा लिया, खत्म हो गई कंपनी, आप देख सकते हो। लाइसेंस कैंसिल का डर, बैंक्स खास करके ये न्यूज़ बैंक में आता है कि आरबीआई वार्निंग देती है ना किसी बैंक को कि हम आपका लाइसेंस कैंसिल करेंगे, दोस्तों संभल लेना, वहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। नेक्स्ट, अगर इंटरनल इशू, कंपनी में बार बार कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही है, एक बार नहीं, एक बार समझ लेते हैं यार गड़बड़ हो सकती है, बार बार हो रही है। Then bank loan, bank loan देने के लिए तैयार नहीं है। हर किसी को लोन मिल जाता है कंपनी होगी तो, बट बैंक लोन नहीं देना चाहती है ऐसी कंपनी, मतलब दोस्तों भाग जाओ, मतलब देखिए बैंक को पता होता है कि इनका लोन डूबेगा, ये कंपनी से दूर रहो, सो आप भी दूर रह जाना as a share holder. Next, supplier कह रहा है यहाँ पे कंपनी को कि आप कैश के साथ डील करो। कैश के साथ मतलब देखिए सप्लायर क्या करता है, आपको क्रेडिट टाइम देता है कि अभी सामान लेकर जाओ, ठीक है, एक हफ्ते बाद, एक महीने के बाद पेमेंट देना। बट अगर कोई सप्लायर ये बोलता है कंपनी को कि नहीं नहीं आप पहले कैश हाथ में रख दो फिर ही हम लोग आपको सामान देंगे, समझ जाना दोस्तों वो कंपनी का फाइनेंशियल स्टेबिलिटी अच्छा नहीं है, क्योंकि उस सप्लायर को पता होता है कि वो कंपनी कैसी है, ये पैसा डुबाएगा, राइट, ये कंपनी ने बहुत सारे इंस्टॉलमेंट डुबाए हैं, लोन जिन्होंने जिन्होंने इनको दिया है एनपीए करके रखा है, तो सप्लायर बोल देते कि इस कंपनी भाई हमें कैश के साथ चाहिए, पहले कैश दो फिर माल लेके जाओ, बाद में देंगे नहीं चलेगा। एंड लास्ट दोस्तों लेबर डिफिकल्टीज, कि कंपनी को लेबर ही नहीं मिल रहे हैं, राइट, लेबर नहीं जा रहे कंपनी में, मतलब कंपनी उनके सेफ्टी का, हेल्थ का ख्याल नहीं रख रही है। सो ये कुछ इंडिकेशन है दोस्तों जो कि बताते कि वो कंपनी डूबने वाली है, तब जाके हम लोगों ने ऐसे कंपनीज में रहने का नहीं होता है। मैं अगेन कह रहा हूँ, SHARE प्राइस में प्रेशर है, शेयर्स नीचे आते एकदम नॉर्मल चीज़ है मार्केट में। अगर ये चीज़ देखकर अगर आप लोग एग्जिट हो जाते हो कि SHARE का प्राइस नीचे आ रहा है, तो फिर हर एक stock का प्राइस आप नीचे आ रहा है तो हर एक stock निकलना पड़ेगा पोर्टफोलियो में से। ये दस चीज़ें देखनी चाहिए दोस्तों। अगर इनमें से अगर आपको कोई चीज़ मिलती है, जो मैं बोलता हूँ ना बिजनेस खराब हो रहा है, ये दस चीज़ें वो बताती है कि आपका बिजनेस खराब हो रहा है, तब आप लोगों ने वहाँ से निकलना होता है। सो, और एक चैनल है smkc करके, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए, उसको भी आप लोग चाहो तो फॉलो कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों ये पॉइंट्स आप लोगों को समझ में आए होंगे कि इसके चलते आप लोगों ने फैसला लेना होता है कि क्या वो कंपनी से निकलना चाहिए या फिर कौन सी कंपनी डूबेगी। सो, ये पावरफुल वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक कर देना, दोस्तों के साथ SHARE करना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड डीमैट अकाउंट अगर आप चाहो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओपन कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।